टाइम मैनेजमेंट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे। टाइम मैनेजमेंट, अब सवाल कई बच्चे पूछते हैं, कई बच्चे पूछते हैं कि सर टाइम कैसे मैनेज करें, सर फिजिक्स को कितना टाइम दे, केमिस्ट्री को कितना टाइम दे, मैथ्स को कितना टाइम दे, है ना, प्लानिंग करते समय। तो यार देख, मैं तो ऐसा बोलूंगा, जो भी आपके कोचिंग के पास बचा हुआ टाइम है, राइट, आप साढ़े छह से सात घंटा अपने सोने का बाहर निकाल लें, सात घंटा निकाल लिया आपने, चौबीस में से सात घंटा आपने निकाल लिया, सत्रह घंटे बचे। सत्रह घंटे में से आप तीन घंटा मिसलिनियस निकाल लो, दो घंटा मिसलिनियस, ढाई घंटा मिसलिनियस, ठीक है कि नहीं, खाना पीना, कोचिंग जाना, आना फाना, घर वालों से बात करना, वॉक करना, ढाई से तीन घंटा आपने निकाल लिया, सही है। बचा कितना आपके पास? चौदह घंटा आपके पास बचा, ठीक है कि नहीं। चौदह घंटा आपके पढ़ाई का टाइम होना चाहिए और उनके बीच के ब्रेक्स का टाइम होना चाहिए। मतलब चौदह घंटा आपका एक्शन टाइम होना चाहिए, चौदह घंटा आपका ब्रेन एंगेजमेंट टाइम होना चाहिए। इसके अंदर आपकी क्लासेस का आवर्स भी आ गया और उसके अलावा आपकी सेल्फ स्टडी भी आ चुकी है। तो जरा सोचो, जरा सोचो, अब इस चौदह घंटा में से अगर ब्रेक निकाल लो पंद्रह पंद्रह मिनट के, चौदह मान लो बचा बारह से तेरह घंटा, तेरह घंटा में से तुमने पांच से छह घंटा आपने कोचिंग में दिया, बचा छह घंटा, छह घंटा तो आपको सेल्फ स्टडी करनी ही है। दूसरा, सुबह पढ़ें या शाम को पढ़ें, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है आप लोगों के साथ। तो I would recommend, कई लोग सुबह पढ़ना प्रेफर करते हैं, कई लोग शाम को पढ़ना प्रेफर करते हैं, लेट नाइट स्टडी करते हैं, डिपेंडिंग कि आपका शेड्यूल कैसे बैठता है। अगर आपकी सुबह अर्ली मॉर्निंग क्लासेस होती है सात बजे तक, तो I would not recommend कि आप रात भर पढ़ाई करें, इससे पूरा दिन आपका खराब हो जाएगा, पूरी साइकिल खराब हो जाएगी। तो आप अर्ली शाम को पढ़ना स्टार्ट कर दें या फिर सुबह थोड़ा सा जल्दी उठ जाएं, that would be very beneficial for you. पर अगर आपकी स्कूल सेकेंड हाफ में लगती है तो आप लेट नाइट स्टडी आराम से कर सकते हैं, प्रॉपर स्लीप ले सकते हैं and then go on with your uh, remaining work. All right, everyone. So that was all a talk about time management. So I would recommend everyone. So time, maximum time आपको पढ़ाई को ही देना है, पढ़ाई के बारे में ही सोचना है एंड आपको प्रॉपरली टाइम क्रक्स करना है। अब कई स्टूडेंट बोलेंगे सर हम स्कूल गोइंग है, कई बोलेंगे सर हम डमी स्कूल में हैं। तो जो स्कूल गोइंग है बेटा आपको टाइम निकालना पड़ेगा। आप जैसे बहुत हजारों स्टूडेंट हैं and that is why it is a competitive exam. School वाले बच्चों के साथ तो और थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ जाता है। ऑलराइट बच्चे, तो आपको टाइम निकालना पड़ेगा। स्कूल के बाद करेक्ट छह से सात घंटे आपको देने पड़ेंगे।